Hello everyone, welcome to Champak news channel. और इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे भारत के सबसे बड़े बिजनेसमैन Mukesh Ambani से जुड़ी न्यूज़ के बारे में। जी हां, आज ही न्यूज़ आई है कि Mukesh Ambani को जानलेवा धमकियां आ रही है। चलिए इस पूरी न्यूज़ पर नज़र डालते हैं। भारत के जाने माने बिजनेसमैन Mukesh Ambani के रिलायंस फाउंडेशन हॉस्पिटल, जो कि मुंबई गोरेगांव में है, उसके लैंडलाइन नंबर पर तीन से चार बार जानलेवा धमकियां आई। जब पुलिस ने इस पूरे मामले की जांच करी तो अफजल नाम के एक आदमी का नाम सामने आया। पुलिस ने उसको ट्रेस करा और अभी वह इंसान कस्टडी में है और उससे पूछताछ चल रही है। और अभी कुछ सुर्खियों के मुताबिक यह भी सामने आया है कि अफजल मेंटली अनस्टेबल है, यानी वह अपना मानसिक संतुलन खो चुके हैं। अगर बात करें तो पिछले साल भी Mukesh Ambani के घर के पास एक कार मिली थी जिसके अंदर कुछ गोला बारूद थे। इन घटनाक्रम को देखते हुए भारत सरकार ने उनकी सिक्योरिटी को बढ़ा दिया है। महाराष्ट्र पुलिस से उनको रेगुलर सिक्योरिटी और उनकी फैमिली को सिक्योरिटी मिल रही है और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर डिमांड करी है कि उनकी सिक्योरिटी कंटिन्यू रहे। सो दोस्तों, आपका इस पूरी घटनाक्रम पे क्या कहना है मुझे comment सेक्शन में बताइए। क्या Mukesh Ambani की जान को सच में खतरा है? और इसी टाइप का और कंटेंट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.